हेलो एवरीवन, मैं हूं सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे, जहां हम लोग देख रहे हैं Qbasic. Qbasic के आज के इस क्लास में हम लोग एक प्रोग्राम करने वाले हैं और इस प्रोग्राम में हम लोगों को करना क्या है कि यूजर से एक नंबर लेना है। जैसे कि अगर हम लोग एक वेरिएबल लेते हैं n और यूज़र के द्वारा हम लोगों को एक नंबर मिलता है फोर, ठीक है, या फिर यूज़र के द्वारा हम लोगों को नंबर मिलता है थ्री, ठीक है ना, कुछ भी। तो हम लोगों को बताना है कि जो भी यूज़र नंबर दे रहा है वो एक even नंबर है या फिर वो एक odd नंबर है। मतलब कि ये चेक करना है कि नंबर is even और odd. तो इसके लिए सिंपल सा एक लॉजिक आपको अप्लाई करना है। सबसे पहला चीज़ तो आपको पता होना चाहिए कि कोई भी even नंबर को अगर हम लोग टू से डिवाइड करते हैं तो रिमाइंडर हम लोगों को क्या मिलता है, जीरो मिलता है। बात समझिए, कोई भी even नंबर एक ले लेता हूँ मैं, जैसे एट, और इसको अगर मैं टू से डिवाइड करूँ तो रिमाइंडर जो होता है वो क्या मिलता है मेरे को, जीरो। उसी प्रकार से 48 is also a even number, इसको भी अगर मैं टू से डिवाइड करूँ तो रिमाइंडर मेरे को क्या मिलेगा, जीरो ही मिलेगा, ठीक है। तो हम लोग एक केस ऐसा दे सकते हैं, if if number mod two equal to zero then print number is even, ठीक है, else print number is odd, ठीक है। या फिर या फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं कि कोई odd नंबर ले लीजिए, एक बार मैं हटा देता हूँ, कोई भी odd नंबर ले लीजिए जैसे कि सेवन, और अगर इसको मैं टू से डिवाइड करूँ, इसको अगर मैं टू से डिवाइड करूँ तो रिमाइंडर हमेशा क्या आएगा, वन आएगा। दूसरा odd नंबर मैं ले लेता हूँ और इसको अगर मैं टू से डिवाइड करूँ तो रिमाइंडर क्या आएगा, वन आएगा। तो हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, if n mod two equal to one then print number is odd, else print number is even. ठीक है, तो इन दोनों तरीकों से हम लोग प्रोग्राम करके देखेंगे। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे सी एल एस लिखते हैं, उसके बाद यूजर से हम लोगों को वैल्यू लेना है, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे लिखेंगे इनपुट और यहाँ पे यूजर को मैसेज दिखाएंगे इंटर, इंटर ए नंबर, और उसके बाद में यहाँ पे हम लोग एक वेरिएबल ले लेते हैं एन नाम का। ठीक है, उसके बाद यहाँ हम लोग बोलेंगे if n mod two equal to zero equal to zero then print number is even, else print number is odd. उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इफ को एंड कर देंगे, if and if, E N D and if, okay, और उसके बाद प्रोग्राम को एंड कर देंगे। ठीक है, और अब अगर मैं इसको रन करूं तो देखिए अभी यहाँ पे मैं एक नंबर दे रहा हूँ जैसे एट, तो आप सबको पता ही होगा एट एक even नंबर होता है। तो जैसे मैं यहाँ इंटर मारूंगा तो नंबर is even यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। उसी प्रकार से एक बार फिर से मैं इसको रन कर रहा हूँ और अभी यहाँ पे मैं फोर्टी सेवन दे रहा हूँ, तो फोर्टी सेवन जो है एक odd नंबर है। तो जैसे मैं इंटर मार रहा हूँ तो यहाँ पे देखिए हम लोगों को देखने को मिल रहा है नंबर is odd. ठीक है, हम लोग और एक तरीका से भी कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको दिखाया था उस समय लिखकर। अगर मैं यहाँ पे वन कर दूँ तो कोई भी odd नंबर को अगर हम लोग टू से डिवाइड करते हैं तो रिमाइंडर हमेशा ही हम लोगों को वन मिलता है। तो इस केस में यहाँ पे हम लोग थोड़ा चेंज कर देंगे, यहाँ पे even का जगह में हम लोग odd लिख देंगे और नीचे में odd का जगह में हम लोग even लिख देंगे। और उसका बाद में अगर इसको मैं रन करूँ और अभी देखिए अगर मैं फाइव लिखता हूँ तो नंबर is odd और उसके बाद फिर से मैं एक बार इसको रन करता हूँ और यहाँ पे मैं अभी एट लिख रहा हूँ तो देखिए नंबर is even. तो इससे इस तरीके से भी हम लोग ये प्रोग्राम बना सकते हैं। I hope कि आप सबको इवन और odd नंबर का प्रोग्राम समझ में आया होगा। अगर समझ में आया हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।